आज की video me हम जानेंगे दर्द की बहुत पॉपुलर टेबलेट के बारे में, जिसका नाम है ब्रूफेन। ब्रूफेन टेबलेट को आप घर पे भी रख सकते हैं। ये एक ओटीसी टेबलेट है जो घर पे भी दर्द होने पर यूज़ कर सकते हैं। अब किस तरह के दर्द में इस टेबलेट को यूज़ किया जाता है ये जानना सबसे इम्पोर्टेंट होता है, तो अच्छे से जानेंगे इस टेबलेट के बारे में। इस video को देखने के बाद आप ब्रूफेन टेबलेट को इजीली घर पे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इस video me हम ब्रूफेन टेबलेट के benefits, price, precautions, side effect सब कुछ बहुत ही अच्छे से बताने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के video स्टार्ट कर लेते हैं। और अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो आप video को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। ब्रूफेन टेबलेट एक ओटीसी टेबलेट है जो आपको सभी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगी और एबट कंपनी के द्वारा ये टेबलेट बनाई जाती है। पंद्रह टेबलेट की स्ट्रिप होती है जिसका एमआरपी बीस रुपये होता है। बहुत सस्ती टेबलेट है, आप इसको इजीली बाई कर सकते हैं। और इसके अंदर दो साल्ट होते हैं, आइबुप्रोफेन और पैरासीटामोल। चार सौ एम जी के अलावा ये टेबलेट आपको दो सौ एम जी और छः सौ एम जी में भी मिल जाएगी। इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो ब्रूफेन पेन रिलीविंग मेडिसिन है जो बहुत सारे दर्द को कम करने के लिए यूज़ की जाती है, like headache, period pain. Period pain मतलब आ, मासिक धर्म का दर्द, हेडेक सर दर्द, टूथ एच दांत में दर्द, किसी पर्सन को दांत में तेज़ दर्द होता है, ऐसी कंडीशन में ये टेबलेट बहुत इफ़ेक्टिव होती है। इसके अलावा अर्थराइटिस, अर्थराइटिस मतलब जोड़ों घुटनों में दर्द हो जाता है, गठिया का दर्द होता है, ऐसे में भी इस टेबलेट का काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। और इसके अलावा सोर थ्रोट मतलब गले में दर्द या बदन दर्द, इस तरह के दर्द में भी इस टेबलेट को यूज़ किया जाता है। और गाइस पैरासीटामोल होने की वजह से इस टेबलेट को फीवर को कम करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। किसी पर्सन को थ्रोट इन्फेक्शन की वजह से फीवर हो जाता है या बदन में अकड़ाहट की वजह से फीवर हो जाता है या फिर चोट मोच के दर्द होने पर फीवर हो जाता है, ऐसी कंडीशन में भी इस टेबलेट का काफ़ी कमाल का रिजल्ट देखने को मिलता है। और गाइस इस टेबलेट को घर पे भी रख सकते हैं, घर पे इजीली आप इसको यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये एक ओटीसी टेबलेट है जिसे इजीली घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशंस यानी सावधानियाँ। अगर किसी पेशेंट को किडनी से रिलेटेड कोई बीमारी है या फिर किसी पेशेंट को अस्थमा की प्रॉब्लम है या फिर ब्लड डिसऑर्डर, इस तरह की अगर कोई भी समस्या है तो ऐसी कंडीशन में आप इस टेबलेट को अपनी मर्जी से ना यूज़ करें। इस तरह की कंडीशन में पेशेंट को साइड इफेक्ट आ सकता है। आप पहले अपने डॉक्टर को बता दें, उसके बाद इस टेबलेट को यूज़ करें। और गाइस इस टेबलेट को ओवरडोज में भी ना लें, जितनी आपको डोज बताई जाती है उससे ऊपर कभी भी ना लें। और इसके कॉमन साइड इफेक्ट की बात की जाए तो vomiting, nausea, dizziness, abdominal pain, constipation, यानी पेशेंट को उल्टी लग सकती है, मतली लग सकती है, डिजीनेस चक्कर वगैरह आ सकते हैं, एब्डोमिनल पेन पेट में दर्द हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन कब्ज़ वगैरह भी बन सकता है। इस तरह का कॉमन साइड इफेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ जाता है। अब हम लास्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट की डोज के बारे में। तो देखिए गाइस, डोज बिल्कुल सिंपल है, आपने एक टेबलेट सुबह और एक शाम खाने के बाद लेनी है।